नमस्कार दोस्तों, आज और बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसी के बारे में जो कि आई हुई है हमारे Food corporation of India यानी एफसीआई में रिक्वायरमेंट आई हुई है दोस्तों। इसके बारे में फुल डिटेल से बात करने वाले हैं साथियों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है। अब बात करने वाले हैं किसके बारे में, Food corporation of India, जिसका शॉर्ट नाम आप बोल सकते हो एफसीआई। कौन क्या होता है? एफसीआई होता है मेरे दोस्तों। अब बात करने वाले हैं जो एफसीआई में जो रिक्वायरमेंट आई हुई है 2021 में जो रिक्वायरमेंट आई हुई है उसके बारे में बात करने वाले हैं साथियों। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जो पोस्ट नेम है, इस पोस्ट का क्या नाम है साथियों, इसमें आई हुई है वॉचमैन की। किसकी आई हुई है साथियों? वॉचमैन की पोस्ट आई हुई है साथियों। एफसीआई में वॉचमैन की पोस्ट आई हुई है साथियों। आगे की बात करते हैं कि इसमें कितनी पोस्ट आई हुई है साथियों, तो वो आई हुई है 380 पोस्ट। तो कितनी पोस्ट आई हुई है साथियों? 380 पोस्ट आई हुई है। किसमें आई हुई है? एफसीआई में। ठीक है जी। अब पूरी डिटेल से एक एक बात करेंगे हम। अब बात करेंगे इसकी जो स्टार्टिंग डेट है साहब, जो स्टार्टिंग डेट है वो कब से है, तो इसकी स्टार्टिंग डेट है 20 अक्टूबर से। कब से स्टार्ट है फॉर्म? 20 अक्टूबर से स्टार्ट है मेरे साथियों। और जो लास्ट डेट रहने वाली है इसकी, तो लास्ट डेट कितनी रहने वाली है? 19 नवंबर। कितनी है? 19 नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है साथियों। लास्ट डेट होने से पहले ही आपको क्या करना है, फॉर्म को अप्लाई करना है। ठीक है जी। और हर ऐसी वीडियो आप देखने के लिए, बार-बार में देखने के लिए हमारे चैनल को जो भी जितने भी नए बच्चे आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। जो पहले वाले बच्चे हैं उन्होंने सबने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है साथियों। आगे की बात करते हैं जो पे स्केल है वो कितने रुपए मिलने वाले हैं साथियों, तो आपको पर मंथ कितने रुपए मिलने वाले हैं? तेईस हजार तीन सौ रुपये से लेके चौसठ हजार रुपये तक आपको पर मंथ रुपए मिलने वाले हैं साथियों। तो सैलरी इसमें बहुत ही अच्छी है मेरे साथियों। आगे की बात करेंगे यहाँ से, तो एजुकेशन क्या चाहिए साथियों, इसमें केवल आपके पास कितनी होनी चाहिए, आठवीं पास आप होने ही होने चाहिए। कम से कम क्या होनी चाहिए, आठवीं पास आपके पास ही होनी चाहिए। आगे की बात करते हैं तो एज जो लिमिट है साथियों, तो एज लिमिट कितनी है साथियों इसमें, तो यानी जो बात करेंगे जो आयु है वो कितनी होनी चाहिए, 18 वर्ष से लेके मेरे साथियों कितनी वर्ष होनी चाहिए, 25 वर्ष आपकी क्या होनी चाहिए, आयु होनी चाहिए। कम से कम 18 होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 25 होनी चाहिए मेरे साथियों। आगे की बात करते हैं कि ये जो एप्लीकेशन फीस है, इसकी एप्लीकेशन फीस कितनी लगने वाली है और क्या रहने वाली है, पूरी मैं डिटेल से आपको बताने वाला हूं साथियों। अब बात करने वाले हैं जो एप्लीकेशन फीस है, इसमें मेरे जितने भी भाई दोस्त हैं जो एस सी एस टी से आते हैं तो उनसे की कोई फीस नहीं है मेरे साथियों, उनकी एक रुपये भी फीस नहीं है, बिल्कुल एकदम फ्री है।
हाँ जी, अब बात करते हैं आगे की। तो यहाँ से करेंगे तो बात इसमें जो अदर है, जिसमें ओबीसी आती है, जनरल आते हैं, तो उनकी जो फीस रखी गई है मेरे साथियों, वो रखी गई है कितनी, दो सौ पचास रुपये रखी गई है साथियों। कितनी रखी गई है, दो सौ पचास रुपये साथियों इसमें रखी गई है। अब बात करते हैं कि सर इसका सिलेक्शन कैसे होगा। तो सिलेक्शन मेरे साथियों इसमें आपकी रिटर्न एग्जाम होगी। रिटर्न एग्जाम के साथ साथ में आपका जो फिजिकल टेस्ट है वो भी रहने वाला है साथियों। तो ध्यान से देखना है, इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेसिंग होती है वो रिटर्न टेस्ट के ऊपर आधारित होने वाली है और फिजिकल टेस्ट के ऊपर आधारित होने वाली है। आगे की बात करते हैं तो साथियों ये जो फॉर्म है ये ऑनलाइन है मेरे साथियों। तो ऑनलाइन है, ये कौन सा फॉर्म है, ये ऑनलाइन है साथियों। अब आगे की बात करते हैं जो जॉब लोकेशन है, यदि आप इसमें क्या हो जाते हो, सेलेक्ट हो जाते हो, तो आपकी जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है साथियों, तो वो रहने वाली है साथियों हरियाणा। कौन सा, हरियाणा में आपकी जॉब लोकेशन रहने वाली है। फॉर्म ऑल इंडिया से आप यहाँ क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो मेरे साथियों। बात करेंगे आगे की, तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट क्या रहने वाली है साथियों, इंपॉर्टेंट यही आती है साथियों। जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यदि आपको और भी जानकारी लेनी है तो आप यहां से ले सकते हो, अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो साथियों। तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कौन सी है, F C I dot government dot in. यहाँ पे जाके आप क्या कर सकते हो, फॉर्म के बारे में और जानकारी ले सकते हो और साथ साथ में यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो I hope कि आपको बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा ये पूरा। तो जितना भी हो सकता है ना वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश किया करें मेरे भाई, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे तो आप जितने लोग भी व्यू करते हैं, जितने भी ज़्यादा देखेंगे, उतने ही ज़्यादा हम यहाँ पे वीडियो आपको ले पास लेके आते रहेंगे। और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे साथ लास्ट तक आप बने रहिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और ज़्यादा से ज़्यादा इस जो चैनल है उसको क्या करें, शेयर करें साथियों दोस्तों के साथ। तो आज यहाँ तक ही बात करने वाले हैं, लेके आने वाला हूँ कोई नई वैकेंसी, उसके बारे में भी फुल डिटेल में बताने वाला हूँ। तो जाते जाते ही मैं यही बात दोबारा से कहना चाहूँगा आपको कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें साथियों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।